दोस्तों, देव उठनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु चार महीने की नींद के बाद जागते हैं। इस दिन से हिंदू धर्म में सभी शुभ कार्यों का आरंभ हो जाता है। हर साल कार्तिक मास में शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को भगवान विष्णु के शालिग्राम अवतार और माता तुलसी का विवाह किया जाता है। दोस्तों, इस विवाह में तुलसी माता दुल्हन और शालिग्राम भगवान दूल्हा बनते हैं। दोस्तों, इस बार तुलसी विवाह पाँच नवंबर को होगा। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कौन है भगवान शालिग्राम, या फिर क्यों हुआ था तुलसी विवाह शालिग्राम भगवान के साथ, या फिर दोस्तों क्यों सदियों बाद आज भी ये परंपरा चली आ रही है? अगर आप इस बारे में नहीं जानते हैं तो ये सभी बातें आप जानेंगे हमारे इस वीडियो में। इससे जुड़ी दोस्तों कई सारी पौराणिक कथाएं हैं जो कि हमें शास्त्रों में देखने को मिलती हैं। दोस्तों, तुलसी विवाह की एक सबसे प्रचलित पौराणिक कथा है जिसमें एक समय दैत्यराज जलंधर के अत्याचारों से ऋषि मुनि, देवता और मनुष्य सभी बहुत परेशान थे। वो बड़ा ही पराक्रमी और वीर था। इसके पीछे उसकी पतिव्रता धर्म का पालन करने वाली पत्नी वृंदा के पुण्यों का फल था, जिससे कि वो पराजित नहीं होता था। उससे परेशान देवता भगवान विष्णु के पास गए। तब भगवान श्री हरि ने वृंदा का पतिव्रता धर्म तोड़ने का उपाय सोचा। भगवान विष्णु ने जलंधर का रूप धारण कर वृंदा को स्पर्श कर दिया, जिसके कारण वृंदा का पतिव्रत धर्म भंग हो गया और जलंधर युद्ध में मारा गया। भगवान विष्णु से छले जाने और पति के वियोग से दुखी वृंदा ने श्री हरि को श्राप दिया कि आपकी पत्नी का भी छल से हरण होगा और आपको पत्नी वियोग सहना होगा। ये श्राप देने के बाद वृंदा अपने पति जलंधर के साथ सती हो गई, जिसकी राख से तुलसी का पौधा निकला। वृंदा का पतिव्रत धर्म तोड़ने से भगवान विष्णु को बहुत ग्लानि हुई और उन्होंने वृंदा को आशीर्वाद दिया कि वो तुलसी स्वरूप में सदैव उनके साथ रहेंगी। उन्होंने कहा कि कार्तिक शुक्ल एकादशी को जो भी शालिग्राम स्वरूप में उनका विवाह तुलसी से कराएगा, उसकी मनोकामना पूर्ण होगी। दोस्तों, तभी से तुलसी विवाह होने लगा। दोस्तों, तुलसी विवाह से जुड़ी एक और पौराणिक कथा है। उसके अनुसार एक बार माता तुलसी ने भगवान विष्णु को नाराज होकर श्राप दे दिया कि तुम काला पत्थर बन जाओ, जिसके बाद इस श्राप से मुक्ति पाने के लिए भगवान विष्णु ने शालिग्राम पत्थर के रूप में अवतार लिया और तुलसी से विवाह किया। तभी से शालिग्राम और तुलसी के विवाह को एक त्योहार के तौर पर मनाया जाता है। माता तुलसी को माता लक्ष्मी का भी अवतार माना जाता है।
दोस्तों, तुलसी विवाह से जुड़ी एक और कथा है, जिसके अनुसार एक परिवार में ननद भाभी रहती थी। ननद अभी कुंवारी थी और वो तुलसी की बड़ी सेवा करती थी, लेकिन भाभी को ये आंख नहीं सुहाता था। कभी-कभी वो गुस्से में कहती कि जब तेरा विवाह होगा तो तुलसी ही खाने को दूंगी और तुलसी ही तुम्हें दहेज में दूंगी। जब उस ननद की शादी हुई तो उसकी भाभी ने बारात के सामने तुलसी का गमला फोड़ के रख दिया, लेकिन भगवान की कृपा से गमला जो था वो स्वादिष्ट व्यंजनों में बदल गया। गहनों के बदले भाभी ने ननद को तुलसी की मंजरी पहना दी तो वो सोने के जेवरात में बदल गई। वस्त्रों के स्थान पर तुलसी का जनेऊ रख दिया, वो रेशमी वस्त्रों में बदल गया। दोस्तों, इस पे भाभी को बड़ा आश्चर्य हुआ और तुलसी जी की पूजा का महत्व उनकी समझ में आ गया। तभी से दोस्तों प्रत्येक देवउठनी एकादशी को यानी कि कार्तिक महीने के शुक्ल पक्ष की एकादशी को तुलसी और भगवान शालिग्राम का विवाह किया जाता है। ऐसा करने से भगवान विष्णु और लक्ष्मी जी प्रसन्न होती हैं, क्योंकि दोस्तों पद्म पुराण के अनुसार तुलसी जी लक्ष्मी जी का ही रूप है और भगवान विष्णु ने शालिग्राम का रूप लिया था। ऐसा क्यों हुआ, इसके पीछे ब्रह्म वैवर्त पुराण में कथा है। तुलसी और शालिग्राम विवाह करवाने से घर में समृद्धि और सुख बढ़ता है। इसलिए दोस्तों सनातन धर्म में देवी तुलसी और भगवान शालिग्राम के विवाह की परंपरा है। तो दोस्तों अब तो आपको पता चल ही गया होगा कि शालिग्राम जी का विवाह तुलसी जी से क्यों कराया जाता है। आशा करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।